हेलो दोस्तों, welcome to testbook dot com. मैं हूं आपका दोस्त नीतीश, आपके लिए फिर से लेकर आया हूं एक आईसीएआर के लिए मॉक टेस्ट। सो गाइज जल्दी से सभी लोग जुड़ जाइए, हम करने वाले हैं इस सेशन की बेहतरीन तरीके से शुरुआत। तो जैसे कि आपको पता है हम डेली आईसीआर के मॉक टेस्ट कर रहे हैं, तो वैसे ही आज मैं फिर से आपके लिए लेकर आया हूं आईसीआर का मॉक टेस्ट, ताकि आपकी जो प्रिपरेशन है उसमें गैप ना रह जाए, आपकी तैयारी जो है वो बढ़िया तरीके से चलती रहे। आप लोग प्रैक्टिस कर रहे हो ना, मॉक टेस्ट लगा रहे हो ना, क्योंकि गाइस मॉक टेस्ट अगर नहीं लगाओगे ना तो दिक्कत वाली बात हो सकती है, क्योंकि अगर सेशन देख के आप सोच रहे हो एग्जाम निकालने का, बट तो वो थोड़ा गलत फहमी में पड़ जाओगे आप लोग। तो ठीक है गाइस, सेशन को जरूर देखना है और मॉक टेस्ट भी लगाने हैं साथ में, क्योंकि हमको क्या करना है, एग्जाम निकालना है अल्टीमेटली। ठीक है गाइस, तो जल्दी से जुड़ जाइए और करते हैं इस सेशन की फटाफट से शुरुआत। तो चलिए, तो गाइज सबसे पहले एक कोट की तरफ बढ़ेंगे। आपको पता है कि जब भी हम सेशन शुरू करते हैं तो सबसे पहले एक कोट की तरफ नजर डालते हैं और बढ़िया तरीके से सेशन शुरू करते हैं ताकि हमारी मोटिवेशन थोड़ी और अप हो जाए। तो गाइज क्या लिखा है यहाँ पे, उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक मंजिल प्राप्त ना हो जाए। तो गाइज वैसे ही आपको बस डटे रहना है, तब तक नहीं रुकना है जब तक कि आपका सीआर का एग्जाम क्लियर ना हो जाए। बस ये इस मेंटेलिटी रखोगे ना तो कोई भी आपको रोक नहीं सकता। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अपने पहले क्वेश्चन की ओर। इसी के साथ आपके सामने टाइम दे रखा है 45 सेकंड्स का। तो गाइज कोशिश करेंगे कि 45 सेकंड के अंदर अंदर कोशिश करेंगे क्वेश्चन को सॉल्व करने का, और कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि ये टाइम थोड़ा ज्यादा हो सकता है, तब भी कोशिश करेंगे कि 30 सेकंड या फिर 25 सेकंड के अंदर भी क्वेश्चन को सॉल्व करने का ट्राई करेंगे। ठीक है, तो चलिए, तो यहां पर दे रखा है आपको वल्गर फ्रैक्शन को कन्वर्ट करना है, इनटू वल्गर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है। तो यहां पर आपके पास बार दे रखा है, कौन सा, थ्री सेवन के ऊपर ही बार दे रखा है। तो ध्यान से गाइस, थ्री सेवन के ऊपर ही बार दे रखा है। सभी लोग बताएंगे इसका सही आंसर क्या आने वाला है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन हम बहुत बार कर चुके हैं, ये पर थोड़ा बड़ा सा डिजिट है। चलिए अब जल्दी से बताइए, ऑप्शन वन टू थ्री या फिर फोर, फटाफट से। यस, तो चलिए करते हैं इसे सॉल्व। तो गाइस जैसे कि मैंने बताया था आपको, पूरी जो डिजिट होती है पॉइंट के बाद उसको लिख लेते हैं एज इट इज। तो टू फोर थ्री सेवन मैंने लिख लिया एज इट इज. उसके बाद जो यहाँ पे बार दे रखा है उसको छोड़ के हम माइनस कर देते हैं इसकी टर्म को। तो यहाँ पे माइनस कर दूंगा 24 से। तो यहाँ पे हम, हमको पता है कि बार थ्री थर्टी सेवन के ऊपर है, तो नाइन नाइन आ गया। उसके आगे जो डिजिट है पॉइंट के आगे वाले वो ऐसे लिखे जाएंगे, कैसे, नाइन नाइन जीरो जीरो, ये बार वाली टर्म और ये एक्स्ट्रा जो भाई पॉइंट के बाद आ रही है टर्म। तो इसको अगर मैं माइनस करूंगा तो कितनी वैल्यू आ जाएगी अपने पास, टू फोर वन और थ्री अपने पास डिवाइडेड बाय नाइन नाइन जीरो जीरो, जो कि आपके पास ऑप्शन नंबर कौन सा है, ये कर रहा है अपना ऑप्शन नंबर आपका, हाँ टू इज सेटिस्फाई कर रहा है, बिल्कुल सही आंसर है option two is the right answer of this question. I hope ये गाइज आपको क्लियर होंगी चीजें, ये इजी क्वेश्चन था। चलिए फटाफट से बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, टाइम आपका शुरू हो चुका है। अगला क्वेश्चन दे रखा है यूनिट प्लेस बताना है, इसमें यूनिट प्लेस पे क्या आने वाला है, सेवन वन नाइन या फिर थ्री।
गलती मत कर देना, क्योंकि अक्सर क्या होता है इन छोटे छोटे क्वेश्चंस में बड़ी बड़ी गलतियां हो जाती है। तो बस वही डायलॉग याद आ जाता है कि बड़े बड़े शहरों में छोटी छोटी बातें होती रहती है, बस ये छोटे छोटे क्वेश्चनों में बड़ी बड़ी गलतियां होती रहती है, तो इसमें वो गलती नहीं करेंगे हम लोग। चलिए एक जल्दी से बताएंगे गाइस क्या इसका राइट आंसर आने वाला है। चलिए आई तो I don't think इसके लिए इतना ज्यादा टाइम चाहिए, बट चलिए इसको मैं सॉल्व करना भी शुरू कर देता हूं जल्दी से। तो अगर मैं बोलूं देखो थ्री है तो मतलब ये यूनिट प्लेस थ्री पे ही हम कैलकुलेट करेंगे चीजों को, तो मैं सिर्फ थ्री ही लिखूंगा, यहाँ पे थ्री लिखूंगा, रेज टू पावर क्या है एक हजार तीन, एक हजार कितना दे रखा है तीन, मैंने इसको डिवाइड कर दिया तो तीन आ गया, और मैंने इसके ऊपर लिख लिया एक हजार, ठीक है, और मल्टीप्लाई कर लिया थ्री से, यहाँ पर थ्री डाल दिया, ठीक है। अब मुझे पता है यहाँ पर तो सेवन आ गया भाई, क्योंकि यूनिट प्लेस पे थ्री टाइम्स करेंगे तो सेवन। तो यहाँ पर अगर यहाँ की बात करूं तो इस यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर मैं क्या कर लेता हूँ फोर ले लेता हूँ यहाँ पर और टू फिफ्टी ले लेता हूँ, मतलब कुछ फर्क पड़ेगा, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हजार ही तो आने वाला है, बात क्लियर है, ठीक है। तो देखो अपने पास ये मल्टीप्लीकेशन में, अब देखो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी आपके पास एटी वन, एटी वन का क्या है two fifty into seven as it is. अब देखो वन इंटू कोई भी पावर दे रखी है तो वन ही आता है, ठीक है, तो वन ही आता है, तो यहां पर क्या हो जाएगा वन इंटू सेवन, जो कि अपने पास वैल्यू आ जाएगा सेवन, इसका राइट आंसर हो जाएगा। Option number one is the right answer of this question. सबको क्लियर है ये चीज? बढ़े फिर अगले क्वेश्चन की ओर। गाइस ध्यान रखेंगे एनटीसी पास का यूज करेंगे टेस्ट सीरीज लेते टाइम, एनटीसी पास दस परसेंट का डिस्काउंट चाहिए तो जब भी टेस्ट सीरीज लेंगे तब क्या लगाएंगे एनटीसी कोड, एनटीसी कोड, जिससे मिलेगा हमको दस परसेंट का डिस्काउंट। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है गाइस, इसको भी उड़ा दो, सिंप्लीफिकेशन का सिंपल सा सवाल है। क्या कर यूज, क्या यूज करना है हमको, बोर्ड मास, ठीक है, bracket of divide multiplication addition and subtraction. चलिए बताइए क्या आंसर आने वाला है। 45 सेकंड का टाइम है आपके पास, देखते हैं आप लोग 45 सेकंड में इसको कर पाते हो या नहीं, क्योंकि देखो ये चीज आपके सामने है, आपको पता लग जाएगा जैसे ही आप ऐसे पेन से जब अपना मतलब फेस उठाओगे ना तो आप टाइम देखोगे, आह यार टाइम में अंदर अंदर कर दिया, अगर नहीं किया फिर भी बोलोगे यार थोड़ा लेट हो गया। चलिए ये हो गया या हो गई। तो यहाँ पर क्या है, पहले मैं ऑफ वाले टर्म को मल्टीप्लाई कर लूंगा तो मेरे पास कितना आ गया 320, यहां से 320 आ गया, इंटू 1.2 करेंगे, ठीक है, प्लस 16 का स्क्वायर 256, यहाँ पे 256 आ गया, माइनस 14 का स्क्वायर 196, ठीक है, डिवाइडेड बाय 2 दे रखा है एंड बाद में क्या माइनस थर्टीन दे रखा है। तो इसको मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना आ जाएगा आपके पास 4, तो अपने पास यहाँ पे वैल्यू आने वाली है 384, ठीक है, प्लस करेंगे यहाँ पर कितना आ जाएगा आपके पास 60, 60 में से दो को डिवाइड करेंगे तो 30 और माइनस करेंगे 13 से, तो अपने पास कितनी वैल्यू आ जाएगी भाई, कैलकुलेट करिए, आठ तीन ग्यारह। अगर मैं वैसी बात करूं तो यहाँ पर चार है, यहाँ पर तीन है, यहाँ पर एक आने वाला है यूनिट प्लेस पे, ठीक है। अगर मैं बात करूं इसको प्लस किया मैंने तो मुझे लग रहा है कि 401 इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। 401 is the right answer of this question. I hope ये आपको क्लियर होगा, कैलकुलेशन छोटा सा कुछ नहीं है। चलिए देखते हैं अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है, आई होप ये आपको क्वेश्चन विजिबल होगा। चलिए अगर जिसको विजिबल नहीं है उसके लिए मैं विजिबिलिटी थोड़ी बढ़ा देता हूं, कैसे लिख के क्वेश्चन को, three n plus three N plus three plus three का raise to power two into into दे रखा है, ठीक है, ये इंटू है three n divided by three n plus one into three two का power two minus three minus one, ठीक है, थ्री का power minus one. I hope अब ये क्लियर होगा। अब ये आपको साफ साफ दिख रहा होगा, फिर भी मैं यहाँ पे जो गलती छोटी सी दिख रही थी उसको भी सही कर देता हूं, तो मल्टीप्लाई दे रखा है। तो गाइस जल्दी से शुरू कर दीजिए करना, अगर जिसको विजिबल नहीं था उसको दस तीस सेकंड का टाइम और, तीस सेकंड का टाइम और। चलिए देखते हैं कि इसका राइट आंसर क्या आने वाला है। गाइस सभी लोग फटाफट से आंसर करिए इसका, पहला, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा आंसर आने वाला है। चलिए फटाफट से चलिए देखते हैं इसको कैसे करेंगे सॉल्व। तो गाइज अगर मैं क्या देखूं, अगर मैं इसमें ना देखो वैल्यूज को काटना है, मेरे को रिड्यूस करनी है एक्चुअली में वैल्यू, ठीक है, तो मेरा पहले माइंडसेट ऐसा रहना चाहिए कि मेरे को ना कितनी कितनी रिड्यूस कैसे कर सकता हूं वैल्यू। तो अगर मैं बात करूं अपने पास n plus n plus three ऊपर टू दे रखा है, यहाँ पे थ्री दे रखा है, तो मैं क्या कर सकता हूं कि n प्लस वन को कॉमन ले लेता हूं ऊपर से। ऊपर से मैं क्या करता हूं n प्लस वन को थ्री, n प्लस वन को अगर मैं कॉमन ले लेता हूं तो अंदर क्या बच जाएगा अपने पास, अंदर बच जाएगा थ्री का पावर टू और प्लस थ्री सिंपल थ्री, थ्री का पावर वन, ठीक है, और नीचे क्या है अपने पास three n plus one into three का पावर टू, ठीक है। यहां से तो ये वैल्यू कट गया, ठीक है, यहां से ये वैल्यू कट गया। अब अपने पास ये भी दे रखा है थ्री माइनस वन, ऊपर को कितना हो गया आपके पास थ्री थ्री नाइन और नौ तीन बारह, तो बारह बाय दो है आपके पास। बारह बाय क्या है थ्री का स्क्वायर टू, यहाँ पे टू नहीं थ्री का स्क्वायर टू दे रखा है, तो थ्री थ्री नाइन हो गया, तो मतलब नाइन हो गया। तो मैं इसको इतना क्यों लिखूं भाई, ठीक है, इसको इतना क्यों लिखूं, चलो मैं लिख लेता हूं यहां पर। चलो तो यहां पर आ गया नाइन और यहां पर कितना है वन बाय थ्री, क्या कैसे लिख सकते हैं थ्री माइनस वन मतलब कि वन बाय थ्री, तो यहाँ पे थ्री थ्री जर नाइन, थ्री फोर जर ट्वेल्व, तो फोर बाय थ्री में से वन बाय थ्री माइनस करेंगे तो वन बचेगा अपने पास, जिसको हम लिख सकते हैं थ्री की पावर जीरो, जिसको हम लिख सकते हैं थ्री की पावर जीरो। आपके पास ऑप्शन नंबर थ्री आ जाएगा राइट आंसर इस क्वेश्चन का। गाइस जिसको नहीं पता था वो देख लीजिए, वन किसको लिखते हैं हम, थ्री थ्री का पावर जब जीरो हो तो उसको वन लिखा जा सकता है, मतलब किसी का पावर जीरो हो तो वन लिखा जा सकता है। चलिए क्लियर है सबको, ये बढ़े हैं अगले क्वेश्चन की ओर फटाफट से, ठीक है। चलिए आ गया बहुत आसान सा सवाल, ये है आपका बीस सेकंड का सवाल। जल्दी से, how many zero will be there at the end of the product, कितने जीरो आएंगे इसके एंड, जब इसको मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो कितने जीरो आएंगे। गाइस ऐसा क्वेश्चन मैं आपको बहुत बार करवा चुका हूं, तो इसमें तो बिल्कुल भी गलती नहीं होनी चाहिए। तो देखो क्या होता है, जीरो कब बनता है, जीरो बनता है कि जब टू और फाइव को मल्टीप्लाई करते हैं, दोनों चीजों को मल्टीप्लाई करते हैं तो अपने पास क्या बनता है जीरो। तो देखो यहां पर क्या क्या है, यहां पर कितने सारे फाइव दिख रहे हैं मुझे, यहां पर फाइव है, यहां पर फाइव है, यहां पर फाइव है, ठीक है, और कहां है, यहां है और यहां है, ठीक है। और टू की अगर बात करूं तो एक दो तीन चार पांच, सॉरी पांच नहीं, ठीक है, छह और सात, मतलब देखो या क्या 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 कैलकुलेट करूं मैं, मेरे को ऐसा लग रहा है कि यहां पे मैं अगर को अगर मैं क्या करूं पांच को ले लेता हूं, ठीक है, कितने पांच आएंगे यहां पर, तो यहां पे देखते हैं यहां पे कितने पांच आएंगे, एक, ठीक है, यहाँ पे आपके पास एक और आ गया, उसके बाद कितना है, यहाँ पे आ गया पांच, ठीक है, और यहाँ पर कितने आ जाएंगे आपके, एक और पांच आ गया, दस में से एक पांच निकाल लिया, उसके बाद यहाँ का भी पांच ले लिया। अब देखना है कि दो पांच कहाँ कहाँ है, एक पांच यहाँ था, एक पांच ले लिया तो एक और पांच था, तो ये वाला पांच कट गया, ठीक है, यहाँ से पांच ले लिया हमने, यहाँ से भी ले लिया, और कोई और कोई बचा कुछ, यहाँ से भी ले लिया था, यहाँ से भी ले लिया था। देखो गाइस ये अपने पास पांच है। अब मुझे इतना पता है कि दो हमारे पास इनफ है, इनफ टूज हैं अपने पास। देखो टू टूज आर फोर, तो यहाँ पर भी कितनी बार टू आ गए, यहाँ पर एक टू आ गया, ठीक है, यहाँ पर भी टू आ गया एक, ठीक है, और बात करूं यहाँ पर कितने सारे टू आ जाएंगे, यहाँ पर भी टू है, यहाँ पर भी, तो मतलब कि अगर मैं जो छोटी टर्म है फाइव, अगर फाइव काउंट कर लूं तो मुझे पता चल जाएगा कि इसमें कितने जीरो आने वाले हैं, क्योंकि टू तो इनफ है, ठीक है, टू को काउंट करके नहीं पता चलेगा हमको, जो कम वाली टर्म है वो काउंट करके पता चलेगा। तो यहाँ पे कितनी टर्म है, एक दो तीन चार पांच छह, तो मैं बोल सकता हूं यहाँ पर छह जीरो आएंगे एंड में, ठीक है। कितने कितने क्या पूछे गए हैं कि कितने जीरो आएंगे, आई थिंक मैंने क्वेश्चन थोड़ा गलत पढ़ लिया था पहले, हमको बताना है कि कितने जीरो आएंगे एंड में। तो जैसे कि मैंने बताया कि जो छोटी आपके पास टर्म मिलेगी पांच या दो में से, उनको कैलकुलेट करेंगे तो अपने पास पता चल जाएगा कितने जीरो आएंगे। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर, देखते हैं ये क्या कहना चाह रहा है। सो, अगर ये विजिबल नहीं है तो आपको मैं एक बार फिर से लिख देता हूं, ये one by one by one plus a n minus one plus one by one plus a m minus one, ठीक है, इसका मान बताना है आपको, इसका वैल्यू बताना है फटाफट से गाइस। सर्ड्स आपने अगर पढ़े हैं तो आप इजीली कर पाओगे इस क्वेश्चन को, नहीं तो भाई गलतियां होने वाली हैं इसमें भरपूर। सो गाइस आपके पास टाइम चल चुका है, चलिए देखते हैं इसको कौन कौन सही कर पाता है। एक, एक पॉइंट पांच, दो या फिर दो पॉइंट पांच, इसका क्या सही आंसर आने वाला है गाइस। फटाफट से मुझे चाहिए कमेंट सेक्शन में आंसर, चैट सेक्शन में आंसर चाहिए सभी लोगों का। तो गाइस आपका टाइम भी खत्म हो गया, ठीक है, टाइम भी खत्म हो गया। चलिए देखते हैं कैसे करेंगे इसको। तो गाइस मुझे पता है जब एम एन माइनस एम होगा, ठीक है, ए एन माइनस एम होगा, तो मतलब मैं बोल सकता हूं कि a n divide by a by n, मतलब कि कैसे होगा, one by a plus a raise to power n by a raise to a raise to power m, ये ऐसी वैल्यू लिखी जा सकती है, ठीक है। और यहां पर भी वैसे ही, यहाँ पे एन और नीचे आ जाएगा एन। तो देखो यहाँ पे एलसीएम लूंगा तो ये ऊपर चल जाएगा, तो मतलब कि ए एम और नीचे क्या आ जाएगा a m plus a n, और यहाँ की बात करूं तो ए एन आ जाएगा ऊपर, ठीक है, ऊपर क्या आ जाएगा ए एन आ जाएगा, तो यहाँ पर a n plus a m, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एलसीएम लूंगा तो a n plus a m वो आ जाएगा और ऊपर क्या आ जाएगा a m plus a n, तो मतलब कि क्या बोलूं कि अल्टीमेटली ये वैल्यू वन होने वाला है। एलसीएम लोगे और ऊपर भी प्लस हो जाएगा, नीचे भी वही वैल्यू, और क्या वो कट जाएगी और अपने पास क्या वैल्यू बच जाएगी, ऑप्शन नंबर वन, जो कि आंसर भी इसका वन ही होगा। तो गाइस आई होप ये क्लियर होगी चीजें, बहुत ही आसान सवाल था वैसे, अगर आपको पता है कि क्या क्या चीजें कर सकते हैं हम इसमें। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। तो अपने पास डिविजिबिलिटी के रूल पर एक क्वेश्चन है, तो गाइस जल्दी से बताइए क्या क्या आंसर आने वाला है, टाइम आपका शुरू हो चुका है। चलिए तो यहां पर अगर बात करूं मैं 72 के डिविजिबिलिटी रूल की बात हो रही है, तो 72 मतलब कि 72 मतलब कि 9 और 8 का मतलब इन दोनों का वैल्यूज अगर सेटिस्फाइड करेगा वो आपके पास जो श्रृंखला दे रखी होगी नंबर्स की, जैसे कि 4 5 6 7 9 2 x 8, अगर मैं इस नंबर को यहां लिखूं 4 5 6 7 9 2 x 8, तो देखो मुझे क्या करना है कि ये 9 से डिविजिबल भी हो, मतलब कि हर एक जो नंबर है उसका सम 9 से डिविजिबल हो और लास्ट की 3 टर्म क्या होती है 8 से अगर डिविजिबल है तो वो 8 से भी डिविजिबल होंगी। तो ये दोनों चीजें चेक करनी है हमको। तो देखो लास्ट की तो मैं अभी नहीं लगा सकता, मैं क्या करता हूं 9 का चेक कर लेते हैं पहले, मतलब सम ऑफ द डिजिट 9 से डिविजिबल होना चाहिए। तो देखो 5 और 4 9 डिविजिबल हो गया, इसको काट दिया मैंने। उसके बाद 7 6 13 और तेरह और दो पंद्रह, ठीक है, यहां से भी पंद्रह भी, सॉरी पंद्रह नहीं जाएगा इसमें, पंद्रह नहीं जाएगा। तो अगर बात करूं 7 6 13 और 9 नौ तीन बारह, ठीक है, 14। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पे 13, अगर 13 को हम अलग निकाल लें, ठीक है, यहाँ पे तो नहीं जा रहा था ये, ये तो नहीं जा रहा था, दो मिनट दो मिनट, हाँ 7 और 6 हटा दो, ठीक है, ठीक है, 7 और 6, तो नाइन का नाइन का पता कर रहे हैं, 7 और 6 13, और यहाँ पर अगर 2 कर देंगे तो 15, 15 और 9, 9 पंच थर्टी फोर, नहीं ये भी नहीं जाएगा। तो अगर मैं और बात करूं तो आठ दो दस, ठीक है, आठ दो दस और छः सोलह, और यहाँ पर आठ दो दस और एक सत्रह हो जाएगा। और चीज कर सकता हूं मैं, चलो सबको ही प्लस कर लेते हैं, यहाँ पर ज्यादा शॉर्टकट नहीं चलते हैं। तो ये दस हो गया, यहाँ पर कितना हो गया सात छः तेरह, और यहाँ पर कितना हो गया नौ हो गया। तो अगर मैं बात करूँ नौ तीन, नौ तीन बारह और कितना हो गया थर्टी टू, तो मतलब कि थर्टी टू है यहाँ पर। मुझे क्या चाहिए यहाँ पर, क्या कर देंगे यहाँ पर अगर चार प्लस कर दूं तो थर्टी सिक्स आ जाएगा और यहाँ पे पूरा नौ से कट जाएगा। तो मतलब कि x का वैल्यू कितना आ जाएगा आपके पास फोर। अगर बात करते हैं हम इसकी डिविजिबिलिटी रूल जो कि आपके पास एट का है वो चेक करना है, तो टू फोर एट, ठीक है, एट से अगर डिवाइड करूंगा तो ठीक है थ्री एट जार ट्वेंटी फोर, ये पूरा पूरा कट जाएगा, थ्री एट जार ट्वेंटी फोर एंड थ्री और वन मतलब थर्टी वन से पूरा पूरा कट जाएगा। तो मैं बोल सकता हूं कि अपने पास कौन सा ऑप्शन नंबर टू सेटिस्फाई कर रहा है वैल्यू, ऑप्शन नंबर टू सेटिस्फाई कर रहा है वैल्यू, ठीक है। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। बहुत ही आसान भाई, बहुत ही आसान क्वेश्चन आ गया है एचसीएफ और एलसीएम के बेस पर। चलिए देखते हैं इसको कौन कौन बना पाता है जल्दी। सो क्वेश्चन में क्या दे रखा है, सिक्स बेल्स हैं, ठीक है, टोल करती हैं together respectively at intervals of, intervals दे रखे हैं पांच सेकंड, छह सेकंड, दस सेकंड, बारह सेकंड, पंद्रह सेकंड और अठारह सेकंड। तो आपको बताना how many time, how many after how many seconds they will toll together, ठीक है, कब वो एक साथ टोल करेंगी। तो क्या करेंगे भाई, एलसीएम निकालेंगे इसमें। तो गाइस एलसीएम ही आपका इसका आंसर होगा। चलिए इसको एलसीएम कैसे निकाल सकते हैं जल्दी से, ठीक है, एलसीएम का आपको मेथड बताता हूं। तो यहाँ पे छह, दस, बारह, पंद्रह और अठारह, ठीक है। तो गाइस देखते हैं इसमें एलसीएम कैसे निकाल सकते हैं। तो अगर मैं बात करूं यहां पर तो मैं बोल सकता हूं टू थ्री एंड थ्री, मतलब कि सिक्स नहीं टू टू फोर, अगर मैं बात करूँ नाइन नाइन टू ज़ार एट, ठीक है, तो यहाँ पर अपने पास ये मल्टीपल आ गए हैं, ठीक है, नाइन टू ज़ार एट, मतलब ये इसके फैक्टर्स आ गए। अब चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे पंद्रह है, तो मतलब अपने पास तीन है तो अपने पांच चाहिए, ठीक है। अगर यहाँ पे बात करूँ तो बारह है, तो फोर मतलब फोर थ्री से ट्वेल्व, तो अपने को टू एक कम पड़ रहा है, ठीक है। अगर यहाँ की बात करूँ तो अपने पास एनफ है, यहाँ की बात करूँ तो यहाँ पे पास एनफ है, तो पांच भी एनफ है, तो मतलब कि ये इसका एलसीएम हो जाएगा। जब इसको मल्टीप्लाई करोगे आप तो वन एटी आने वाला है, तो मैं बोल सकता हूँ कि आपके पास वन एटी ऑप्शन नंबर वन ही वन एटी सेकंड्स के बाद वो टोल करेंगे टुगेदर, ठीक है। तो गाइस ये छोटी सी चीज थी, आपको पता होनी चाहिए कि एलसीएम हम जल्दी से कैसे निकाल सकते हैं, इसका प्रैक्टिस कर लेना, एग्जाम में मत ट्राई करना क्योंकि आप गलती कर सकते हो एग्जाम में, ठीक है। चलिए आई होप ये आपको क्लियर है चीज। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। फटाफट से गाइस, टाइम आपका शुरू हो चुका है, टाइम के अंदर अंदर सॉल्व करने का ट्राई करेंगे सभी लोग। चलिए क्या दे रखा है, thirty two x, thirty two raise to power x is equal to four raise to power x plus four, और यहां पर दे रखा है मल्टीप्लाई हो रहा है, मल्टीप्लाई एट और डिवाइड हो रहा है टू एक्स प्लस थ्री के साथ, ठीक है, टू एक्स प्लस थ्री के साथ। तो इसको मैं टू में, टू की फॉर्म में लेकर चलता हूं ताकि मुझे सॉल्व करना आसान हो जाए, ठीक है। और पूछा भी क्या है आपने, ठीक है, एक्स, एक्स प्लस थ्री का वैल्यू, ठीक है, x raise to power x plus three का वैल्यू पूछा है। चलिए तो इसको टू की फॉर्म में लूं तो, तो कितना आ जाएगा पे two raise to power five, two raise to power five x is equal to यहां पर कितना आ जाएगा टू, ठीक है, two, two x plus eight, two x plus eight. अगर आगे की बात करूं तो यहां पर आ जाएगा टू का रेज टू पावर थ्री, एट हो जाता है, और नीचे क्या आ जाएगा आपके पास एज इट इज, इसको लिख लेते हैं, इसको लिख लेते हैं एज इट इज, क्या बोल रहा है एक्स प्लस थ्री, ठीक है, एक्स प्लस थ्री आ गया। अब बताओ भाई कैसे करूं इसको मल्टीप्लाई में जल्दी से। मैं क्या करता हूं अब इस वैल्यू को यहां ले जाता हूं, इस वैल्यू को अगर मैं यहां ले गया तो क्या हो जाएगा, चलिए इसको लेके जाते हैं यहाँ पर, तो उससे क्या होगा ना, मेरे पास ये थ्री नीचे आ जाएगा, तो कैलकुलेशन थोड़ा और आसान हो जाएगा। मुझे क्या करना है, कैलकुलेशन को आसान करना है, ठीक है। तो अगर वहां ले गया तो two raise to power five x into two raise to power x plus three divide by two raise to power three is equal to two two x plus eight, ठीक है। यहां पर क्या बच गया अपने पास, x बच जाएगा क्योंकि माइनस हो जाएगा, x plus three minus three, तो x बच गया, यहाँ पर कितना हो जाएगा, दोनों प्लस हो जाएंगे सिक्स एक्स, मतलब कि two raise to power six x is equal to two raise to power two x plus eight, ठीक है। अब बेस बराबर है, इसको इक्वेट कर दो तो यह वैल्यू यहाँ पे जाएगी, कितना हो गया four x is equal to eight, तो x का वैल्यू कितना आ जाएगा आपके पास टू। हमसे क्या पूछा गया है, x रेज टू पावर, मतलब कि two raise to power two plus three, तो यहां पर कितना आ जाएगा थर्टी टू, ठीक है। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर आ जाएगा। कुछ नहीं है, two raise to power five, जो कि हमको पता था कि two raise to power five क्या होता है अपने पास थर्टी टू होता है, ठीक है। आई होप ये आपको क्लियर है चीज, ठीक है। सर्ट्स के कुछ क्वेश्चन लिए हमने जिससे कि हमारी अच्छी प्रैक्टिस हो जाए। हमने शर्ट से बहुत ही सर्ट्स के बहुत ही कम क्वेश्चंस किए हैं, तो आई थिंक आपको क्लियर होगा ये चीज। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। तो आपके पास गाइस टाइम का ध्यान रखेंगे सभी लोग, टाइम के अंदर अंदर सॉल्व करने का कोशिश करेंगे। चलिए तो अगर क्वेश्चन की बात करूं, एनटीसी गाइस, एनटीसी पास, ठीक है, एनटीसी पास मेरे को कैसे याद आया, क्योंकि भाई coupon code, coupon code test series लेते टाइम कौन सा लगाएंगे भाई, एनटीसी पास दस परसेंट का सीधा सीधा डिस्काउंट। तो क्वेश्चन में अगर पढ़ूं तो क्या दे रखा है, एक पिरामिड है, उसका जो बेस है वो स्क्वायर फॉर्म में है, ठीक है, पिरामिड का जो बेस है वो स्क्वायर फॉर्म में है और उसका साइड क्या दे रखा है नाइन सेंटीमीटर, और जो हाइट है पिरामिड की वो दे रखी है आपके पास बारह सेंटीमीटर की। तो आपको वॉल्यूम बताना है, छोटी सी चीज गाइस, फॉर्मूला लगा दो, आपके पास आंसर आ जाएगा। Formula get, put the formula and get the answer, बस यही फंडा है यहां पर काम आने वाला। तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, one by three, one by three under क्या आ जाएगा इसका स्क्वायर, मतलब एरिया क्या आ जाएगा इसका नाइन नाइन जार एटी वन, ठीक है, इज इक्वल टू, आपको यही चीज निकालनी है, हाइट भी निकाल, सॉरी यहाँ पर हाइट भी आ जाएगी आपकी, क्योंकि पिरामिड में हाइट भी होती है, हाइट भी होती है तो इसको बारह से भी मल्टीप्लाई करती है, मतलब one by three area into height. तो यहाँ पर कितना आ गया थ्री फोर, और यहाँ पर आ जाएगा थ्री टू फोर, ठीक है, थ्री टू फोर आ गया अपने पास, ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही आंसर, बिल्कुल छोटू सा क्वेश्चन था ये, ठीक है, अगर आपको फॉर्मूला पता था। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। सो गाइज <clears throat> फटाफट से टाइम के अंदर अंदर क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, सभी लोग ट्राई करिए। तो एक क्वेश्चन दे रखा है, क्वेश्चन को पढ़ते हैं एक बार। होलो कोन, ठीक है, कोन क्या है, होलो, ठीक है। अब मैं बात करूं यहां पर खोखले शंकु की बात हो रही है, मतलब कि होलो कोन। तो होलो कोन है, उसका हाइट दे रखा है आपके पास ट्वेल्व सेंटीमीटर और रेडियस दे रखा है थ्री सेंटीमीटर का। Melt to form an iron ball, ठीक है, आयरन बॉल को बनाया गया जिसका रेडियस था आपके पास सिक्स सेंटीमीटर। तो आपको बताना है आउटर रेडियस क्या है उस होलो कोन का, उस होलो सिलेंडर नहीं सॉरी होलो कोन का बताना है आपको। तो गाइज आपके पास टाइम अप हो चुका है, टाइम अप हो चुका है। चलिए तो गाइज सबसे पहले क्या है, जब आपके पास कोई भी शेप है, चाहे वो स्फेयर है, चाहे वो सिलेंडर है, चाहे वो कोन है, तो शेप अगर किसी चीज से चेंज होती है तो उसका जो वॉल्यूम है सेम रहेगा, क्योंकि क्वांटिटी तो उतनी है ना अल्टीमेटली। तो क्वांटिटी सेम है तो हम क्या करेंगे, यहां पर क्या कर लेंगे, वॉल्यूम को इक्वेट कर लेंगे। तो मैं बोल सकता हूं जो अपने पास आयरन बॉल बनने वाला है तो उसका क्या होने वाला है, स्फेयर, स्फेरिकल फॉर्म होने वाला है। तो पाई आर क्यूब उसका आपके पास वॉल्यूम आ गया, और दूसरे का मतलब कि क्या है वो आपके पास कोन है, तो मतलब कोन का होता है one by three pi R one square, ठीक है, R one square minus R two square, ठीक है, इंटू एच, ठीक है, आपके पास दोनों का वॉल्यूम बराबर आ गया। तो यहां से वैल्यू कट गई, पाई से पाई काट दिया मैंने, पाई से पाई काट दिया, यहाँ पे ट्वेल्व था, ठीक है, एच का वैल्यू कितना है आपके पास ट्वेल्व। तो अगर मैं लिखूं यहाँ पे pi R cube is equal to R one square minus R two square, R two का स्क्वायर, ठीक है, और यहाँ पे बारह था तो यहाँ पर ये भी कट गया, ठीक है, कितना आ जाएगा आपके पास। अगर मैं बात करूं आर क्यूब की तो ये वाला आर भी दे रखा है आपके पास, ठीक है, हाँ ये सिक्स सिक्स है, सो टू वन सिक्स आ गया, और यहाँ पर क्या अपने पास थ्री, ठीक है, थ्री, थ्री का, थ्री का स्क्वायर कितना आ जाएगा नाइन, ठीक है, नाइन आ गया अपने पास।
ठीक है, अगर मैं क्या करूँ ना, थ्री को ना यहीं पे डिवाइड कर दूं इसको, तो ये वाली वैल्यू कितनी आ जाएगी अपने पास, 72, ठीक है, और नाइन आ जाएगा, नाइन यहाँ पर क्या हो जाएगा, छोटा वाला रेडियस आ जाएगा, तो नाइन यहाँ पे आके क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा nine is equal to R one का स्क्वायर, तो यहाँ पे एटी वन हो गया, ठीक है, eighty one is equal to R one का स्क्वायर, तो आर कितना आ गया आपके पास, ठीक है, आर आ गया आपके पास नाइन। तो आपसे क्या पूछा गया है, हाँ आउटर रेडियस पूछा गया जो कि आपके पास नाइन आ गया, सीधा सीधा आंसर, ठीक है, रेडियस ही पूछा ना, हाँ रेडियस ही पूछा गया आपसे, जो कि आपके पास नाइन आ चुका है, कौन सा ये आर वन, ठीक है, ये पे आपके पास क्या था, हाँ आर वन का, क्योंकि are to अपने पास नाइन दे रखा है। चलिए I hope ये क्लियर है, कुछ नहीं, हमने इक्वेट की वैल्यू, वैल्यूज को इक्वेट किया और अपने पास आंसर आ चुका है, वॉल्यूम को, कौन का वॉल्यूम और उसके जो क्या नाम है उसका, स्फेयर का, जो कि आयरन बॉल बना है, ठीक है। चलिए आपके सामने फिर से आ चुका है एक और मेंसुरेशन का क्वेश्चन। तो गाइज टाइम आपका चालू हो चुका है, जल्दी से देखेंगे कौन कौन आंसर कर पाएगा इसका फटाफट से। चलिए फटाफट चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्या दे रखा है, थ्री क्यूब्स, थ्री क्यूब्स दे रखे हैं with diagonal length of eighteen root three are join together to make a cuboid, ठीक है, कोई तीन क्यूब थे, ठीक है, तीन क्यूब थे, तीन क्यूब थे, क्यूब बनाते हैं यहाँ पर, एक क्यूब बना दिया हमने यहाँ पर, हाँ तो क्या किया, तीन क्यूब थे, ठीक है, ऐसा एक और क्यूब था, उनको जोड़ दिया गया। अब जब जोड़ दिया गया तो क्या हो गया, वो क्या बन गए, क्यूबॉइड बन गया, ठीक है, वो तो आप विजुअलाइज कर सकते हो, ये दोनों को चीज को जोड़ दिया, दो क्यूब को जोड़ दिया तो क्या बन गया, वो क्यूबॉइड बन गया। अब अगर क्यूबॉइड बन गए हैं तो अपने पास क्या दे रखा है, अपने को पता है कि <clears throat> थ्री क्यूब्स, सॉरी, तो यहां पर क्या बन रहा है, क्यूबॉइड बन गया है, ठीक है, तो क्यूब्स को जोड़ दिया गया है, ठीक है, क्यूब्स को जोड़ दिया गया है और यहाँ पे क्यूबॉइड बन गया है। तो मैं बोल सकता हूं यहाँ पर कितना वैल्यू हो जाएगा, अंडर रूट थ्री, तो यहाँ पर ए रूट थ्री का वैल्यू कितना हो जाएगा, एटीन रूट थ्री, ठीक है, तो ए का वैल्यू कितना आ गया आपके पास, एटीन। अब मैं बोल सकता हूं यहाँ पर क्या हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर क्या करेंगे, अब यहाँ पर कर सकते हैं कि अब बोल रहा है कि तीन ऐसे ऐसे जोड़े गए हैं, तीन ऐसे ऐसे जोड़े गए हैं, कितने, हाँ थ्री जोड़े गए हैं ऐसे ऐसे, तो अपने पास लेंथ कितना आ जाएगा, थ्री, ठीक है, थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टी फोर आ गया। ब्रेड्थ आपके पास कितना आ जाएगा इसका, एटीन आ जाएगा, और आपके पास हाइट कितना आ जाएगा इसका, एटीन आ जाएगा। तो अपने को क्या निकालना है, टोटल सरफेस एरिया, ठीक है, टोटल सरफेस एरिया। तो गाइस क्या होता है टोटल सरफेस एरिया आपका, two into L into B plus B into H plus H into L, ठीक है, ये छोटी सी चीज आपको पूछी गई है। तो गाइस पुट कर लीजिए वैल्यू, कितना आएगा यहाँ पर, two into ठीक है। इसको 54 को 18 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 972 वैल्यू आ जाएगा आपके पास, ठीक है। 972 इंटू प्लस करेंगे, सॉरी प्लस करेंगे, यहाँ पर 18 का स्क्वायर 324, 324 प्लस 972 फिर से आ गया, ठीक है। तो बस ये कैलकुलेट करिए, आपके पास आंसर आ जाएगा फटाफट से। सभी लोग बताएंगे कितना कितना आंसर आ रहा है। अगर मैं यूनिट प्लेस से चलूं तो जाएगा नहीं, यहाँ पे ना दो छह दे रखे हैं, तो यहाँ पे, अ, छह आठ सिक्सटीन, तो सिक्स ही आ रहा है आपके। तो कौन सा होगा ये वाला होगा या फिर ये वाला होगा, ऑप्शन 2 या फिर 4। फटाफट से सभी लोग बताएंगे क्या इसका राइट आंसर आने वाला है, सभी लोग, ठीक है। कैलकुलेशन करोगे ना, अगर कैलकुलेशन पे आओगे तो आपके पास कौन सा आने वाला है, option number 2 is the right answer of this question, 4536। ये इसको कैलकुलेट करना है और कुछ नहीं। क्या पूछा गया था आपसे, टोटल सरफेस एरिया, ठीक है, टोटल सरफेस एरिया आपके पूछा गया था, ठीक है। चलिए बढ़े, अब एक आए, एक आपके पास साइड आ गई, ठीक है, साइड आ गई, ठीक है, एक, ठीक है, ए का मतलब क्या है, साइड, कुछ भी ले सकते हैं इसको। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। तो आपके सामने फिर से एक सर्कुलर, अ, पैरामीटर के बेस पर क्वेश्चन दे रखा है, सरकमफ्रेंस के बेस पर। तो फिर से ये मेंसुरेशन का क्वेश्चन है, जल्दी से गाइस इसको भी करिए जैसे आपने पहले बाकी के क्वेश्चन किए थे। चलिए फटाफट से गाइस, तो एक बार क्वेश्चन पढ़ते हैं क्या कहना चाह रहा है। तो radius of a circular wheel is 7 centimetre, ठीक है, रेडियस क्या दे रखा है सर्कुलर व्हील का 7 centimetre. Find the number of revolution, ठीक है, that will make to travel 88 kilometre, 88 kilometre को ट्रैवल करने के लिए। तो गाइस पहले ही बता चुका हूं इस टाइप का क्वेश्चन, देखो मतलब कि ये पूरा गोला है, ठीक है, तो ये कुछ डिस्टेंस को कवर करेगा, तो ये मतलब अपने सरकमफ्रेंस को कवर करेगा, ठीक है। तो मैं बोल सकता हूं यहाँ पे टू पाई आर, ठीक है, two pi R, R radius दे रखा है इसका, ठीक है, रेडियस दे रखा है आपके पास 7, ठीक है। ये कितने रेवोल्यूशन चले जब इसने 88 किलोमीटर को डिस्टेंस को कवर किया है, ठीक है। हमको क्या पूछा गया है, तो अगर गाइस ये मीटर में दे रखा है तो हम क्या करते हैं, इसको मीटर में ही लेके चलते हैं। तो मल्टीप्लाई कर लेंगे तीन जीरो से, तीन जीरो से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो अपने पास बस वैल्यूज आ गई, यहां से काट लीजिए वैल्यू, यहाँ पर 2 आ गया, तो मतलब कि 2000 अपने पास ऑप्शन नंबर कौन सा है, ऑप्शन नंबर 2 बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। मतलब कि कितना डिस्टेंस चला ये, क्या हो जाएगा टू पाई आर और कितने रेवोल्यूशन, टू पाई आर तो एक रेवोल्यूशन हुआ, उसमें कुछ डिस्टेंस चलेगा, तो वो ऐसे ऐसे कितने रेवोल्यूशन चले ताकि वो इस डिस्टेंस को कवर कर ले। आई थिंक ये क्लियर होगा आपको। चलिए बहुत बढ़िया, इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ठीक है। आई थिंक ये कुछ क्वेश्चन ज्यादा ही आ गए हैं आपके पास। अच्छा अब नहीं है, मेरे को लगा कि मेंसुरेशन का क्वेश्चन है, बट ये आपके पास हाइट एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन आ चुका है। यस, चलिए जल्दी से बताएंगे कौन कितने डिग्री का एंगल बताएगा। बात करते हैं यहाँ पर किसकी, क्वेश्चन की। तो ratio of the length of the pole to its shadow, ठीक है, एक पोल है और उसकी शेडो है, तो ये पोल दे रखा है आपके पास और उसका शेडो दे रखा है, जो शेडो, ठीक है, ये शेडो हो गया आपके पास, ये पोल है उसका शेडो हो गया, उसका दे रखा है पोल का क्या है थ्री रूट थ्री और यहाँ पर शेडो कितना है 9। तो देखो इसको ना और रिड्यूस कर सकते हैं हम, और रिड्यूस कर सकते हैं कैसे, यहाँ पर 1 आ गया, ठीक है, यहाँ पर क्या आ गया अपने पास, वन आ गया, किधर गया भाई इरेजर, हम्म हाँ यहाँ पे वन आ गया और यहाँ पे अंडर रूट थ्री आ गया। क्यों? क्योंकि under root three into three by nine, तो थ्री थ्री जार नाइन, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा one by under root three लिख सकते हैं इसको, ठीक है, यहाँ पर लिख सकते हैं। तो गाइस कौन सा एंगल बनाएगा भाई, जल्दी से बता दो, टेन कितने पे बनता है ये, टेन कितने पे बनता है ये, one by three, one by under root three. जल्दी से guys, option number three thirty degree, thirty degree is the right answer of this question. Tan thirty degree क्या हो जाता है आपके पास, कोई भी वैल्यू ले लो, टेन ले लो या फिर हाँ, क्योंकि देखो ना अपने परपेंडिकुलर और बेस से ही चलोगे तो आपको आसानी हो जाएगी, ठीक है। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, बहुत ही आसान क्वेश्चन था, यस। चलिए तो अगला क्वेश्चन फिर से आपके पास ज्योमेट्री के रिलेटेड क्वेश्चन आ गया है। तो अगर क्वेश्चन पढ़ूं तो देखते हैं क्या बोलना चाह रहा है क्वेश्चन। तो यहां पर क्या दे रखा है, in the given figure P Q is parallel to L M, P Q is parallel to L M, ठीक है, पी ए बी आपके पास दे रखा है 45 और B B C L, B B C L दे रखा है 62। तो आपको बताना है सी बी ए क्या होगा, आपको सी सी बी ए ये वाला वैल्यू बताना है, ठीक है, ये वाला एंगल कितना होगा। गाइस आपको पता है कि ये वाला एंगल इन दोनों का सम होता है, ठीक है, कुछ नहीं करना इसमें, कुछ नहीं था क्वेश्चन है। चलिए इसके साथ बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि क्या कहना चाह रहा है फटाफट से। सो गाइस अगला क्वेश्चन आपने देख लिया, तब तक मैं बताता हूं आपको टेस्ट सीरीज, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज है आपकी प्रिपरेशन के लिए। अगर आपने टेस्ट सीरीज नहीं ले रखी है तो आपको बता देता हूं कि आप उसका कैसे अवेल कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, यहां पर जाना है अपने यूट्यूब चैनल पर, ठीक है, हम जाएंगे यूट्यूब चैनल पर जहां से कि आप मेरे साथ जुड़े हो, ठीक है, यूट्यूब चैनल पर चलते हैं। सो अगर मैं बात करूं, यहां पर क्लास चल रही है, ठीक है, यहां पर अगर बात करूं मैं, ठीक है, तो कोई भी क्लास ले लेते हैं यहाँ पर। चलो करंट अफेयर्स की पंकज सर की क्लास ले लेते हैं। तो सबसे पहले जो आपके पास लिंक दे रखा है, इस पर आप जब क्लिक करोगे, इस पर आप जब क्लिक करोगे तो आपके पास Testbook का वेबसाइट खुल जाएगा जिसमें आपके पास रेट्स दे रखे हैं, ठीक है, टेस्ट सीरीज के रेट्स दे रखे हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो 299, 399 एंड 599। तो आपको क्या करना है, इसमें अगर डिस्काउंट चाहिए गाइस, डिस्काउंट मिल रहा है आपको, मैं डिस्काउंट एक Coupon Code बताता हूं आपको, सीधा सीधा डिस्काउंट मिलेगा। तो डिस्काउंट के लिए क्या करेंगे, N T C P A S S, इसका Coupon Code का यूज करेंगे तो आपको मिलेगा 10% का सीधा सीधा डिस्काउंट। देखो ठीक है, तो 10% का डिस्काउंट चाहिए तो लगा लो भाई Coupon Code को, और आपको मिलने वाले हैं टेस्ट सीरीज के बेनिफिट्स। तो जैसे कि अगर बात करूं 480 प्लस एग्जाम, 35,000 प्लस मॉक टेस्ट हैं आपके पास। अगर मैं बात करूं आईसीआर की, स्पेशली आईसीआर का भी आप पूरे डेटा को सर्च कर सकते हैं। तो अगर मैं यहां पर टाइप करूं ICAR ठीक है। आईसीएआर सर्च करते ही मेरे पास आईसीएआर के सारे मॉक टेस्ट अवेलेबल हो गए। तो जैसे कि आप देख सकते हो व्यू टेस्ट सीरीज में करूंगा तो अपने पास सभी टेस्ट, सभी टेस्ट सेक्शन वाइज, चाहे सब्जेक्ट हो, ठीक है, यहाँ पर देखो चैप्टर वाइज दे रखे हैं, general knowledge, mathematics, science and social science, उसके सारे टेस्ट दे रखे हैं, ठीक है। अगर मैं बात करूं सब्जेक्ट टेस्ट पे, उसमें भी दे रखे हैं फुल टेस्ट। फुल टेस्ट मतलब कि जो एक्चुअल में आपका टेस्ट होने वाला है एग्जाम देते टाइम, 100 क्वेश्चंस, 100 मार्क्स और कितना टाइम, 90 मिनट्स का। तो गाइस ये आपको देना बहुत जरूरी है। कितने टेस्ट अवेलेबल हैं आपके पास, 10 रुपीज के, ठीक है, 10 रुपीज के टेस्ट अवेलेबल हैं। तो आपके पास एनफ टेस्ट हैं, अगर आप आज से भी लगाना शुरू करते हो तो आपको कमी नहीं पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि इतने सारे टेस्ट हमने बनाए हैं आपके लिए, तो आप उसको यूज कर सकते हैं। तो जल्दी से बताएंगे इसका आंसर क्या था। चलिए क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन को पढ़ते हुए अगर मैं जाऊं तो क्या दे रखा है, if one of the interior angles of the regular polygon, polygon की बात हो रही है, ठीक है, रेगुलर पॉलीगन का एक जो एक्सटीरियर सॉरी इंटीरियर एंगल है वो क्या है, one nine by eight of one nine by eight times of किसका, interior angle of regular hexagon, hexagon की बात बता रहा है, ठीक है, रेगुलर हेक्सागन की बात बता रहा है। तो गाइस मुझे पता है हेक्सागन में कितनी साइड्स होती हैं, 6। हेक्सागन में कितनी साइड होती है, 6। तो हमको पता है n minus two by n into one eighty, ठीक है, is equal to nine by eight of किसका, हेक्सागन। तो हेक्सागन में नाइन, एन की जगह मैं 6 पुट कर दूंगा तो अपने पास क्या आ जाएगा, यहाँ पर 4 और नीचे आ गया आपके पास 6 इंटू वन एटी, ठीक है। तो यहाँ पर कट गया 2 9 कुछ, हाँ यहाँ पर कितना आ जाएगा अगर इसको कैलकुलेट कर दो 9, ठीक है, तो यहाँ पर कितना आ गया आपके पास n minus two by n is equal to one eighty, किसके बराबर आ गया 120 के, ठीक है, 120 के बराबर आ जाएगा। तो बस आपको ये कैलकुलेट करना है, यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, सॉरी यहाँ पर क्या होगा, मल्टीप्लाई होगा, यहाँ पर आपके पास मल्टीप्लाई है। तो गाइस बताओ भाई कितना आएगा एन का वैल्यू, फटाफट से फटाफट से बताएंगे एन का वैल्यू कितना आने वाला है सभी लोग। चलिए जल्दी से गाइस फटाफट से आंसर बताएंगे कितना आने वाला है इसका answer. Nine by eight of this, nine by eight of, कुछ गलती हो गया क्या, एक बार चेक कर लेते हैं, ठीक है, मल्टीप्लीकेशन में थोड़ी गलती लग रही है, ठीक है। The interior angle of the regular polygon is found to be nine by eight times of the interior angle of the regular hexagon, ठीक है, रेगुलर हेक्सागन 2 3, अगर मैं बात करूं यहाँ पर टू आ गया, यहाँ पर कितना आ जाएगा थ्री थ्री सिक्स और यहाँ पर आएगा एक सौ बीस, मतलब कि एक सौ बीस के साथ नाइन बाई एट भी आएगा, ठीक है, कैलकुलेशन मिस्टेक हो गया, नाइन बाई एट भी आएगा आपके पास, ठीक है, नाइन बाई एट, ठीक है, ये आपके पास हेक्सागन का आ गया और नाइन बाई एट है इसका। चलिए ठीक है, ये क्लियर है। अब बताएंगे अगर इसको मैं और वैल्यूज को रिड्यूस कर दूं तो अपने पास ये आ गया, ठीक है, टू सिक्स टू थ्री फोर, मतलब थ्री बाय फोर। तो मैं क्या बोल सकता हूं, four n minus eight is equal to three n. N का वैल्यू कितना आ गया आठ, यही आ रहा है। हमसे क्या पूछा गया, number of sides of polygon, आपके पास ऑप्शन नंबर फोर आ गया एट। सभी लोग बताएंगे, सबका आंसर आ चुका है वन, कितना था अपने पास एट, एन का वैल्यू जो कि है आपके पास number of sides of polygon, ठीक है, पॉलीगन की साइड्स जो कि आपके पास इक्वेट दे रखी थी nine by eight of nine by eight of आपके पास हेक्सागन की जो आपके पास आ, क्या दे रखे हैं टाइम्स ऑफ इंटीरियर एंगल, ठीक है, इंटीरियर एंगल जो दे रखे हैं आपके पास हेक्सागन के, ठीक है। तो I hope ये क्लियर होगा आपको, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े, इसके साथ कुछ ज्यादा टाइम ले रही लगता है इसमें, ठीक है, कोई बात नहीं, इतना टाइम नहीं लगना चाहिए था वैसे, कोई बात नहीं, कैलकुलेशन में कभी कभी फंस जाते हैं, ठीक है, तो कोशिश करते हैं कि थोड़ा कैलकुलेशन को स्मूथ वे में करेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। तो आपके पास हाइट एंड डिस्टेंस है, आई थिंक, हाँ हाइट एंड डिस्टेंस है आपके पास, हमने क्वेश्चन आ चुका है, टाइम आपका शुरू हो चुका है, तो जल्दी से टाइम के अंदर अंदर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और बताएंगे इसका राइट आंसर क्या आने वाला है, फटाफट। यस गाइस, फटाफट से आंसर बताइए। तो अगर मैं चलिए क्वेश्चन पढ़ लेता हूं एक बार। तो अ लेडर है, ठीक है, थर्टी मीटर लॉन्ग एक लेडर है, ठीक है, वॉल के अगेंस्ट प्लेस है, ठीक है। अब बोल रहा है कि जो उसका फुट है, जो उसका फुट है वो लेडर से पंद्रह मिनट दूर है, पंद्रह मीटर दूर है, ठीक है। ये आपके पास एक लेडर है, इसका जो आपके पास लेंथ दे रखा है वो थर्टी मीटर का दे रखा है, और ये जो लेंथ दे रखा है आपके पास ये फिफ्टीन मीटर का दे रखा है, फिफ्टीन मीटर का, ठीक है। ये क्या है आपके पास फिफ्टीन मीटर, वन फाइव, ठीक है। अब बोल रहा है कि एंगल कितना बनाएगा यहाँ पर, तो गाइस इसको मैं रिड्यूस कर दूं, कितना आ जाएगा, ये आ गया टू, ये आ गई वन, मतलब कि वन बाय टू। अपने को क्या आना चाहिए, बेस का वैल्यू बी बाय एच, जो अपने पास क्या आना चाहिए वन बाय टू। तो कहाँ होता है भाई वन बाय टू, फटाफट से सभी लोग वन बाय टू बताएंगे किधर हो जाएगा वन बाय टू। अगर मैं बात करूं किसकी, कॉस थीटा की, कॉस थीटा, तो कॉस थीटा वन बाय टू सभी लोग बताएंगे कितना आएगा, ऑप्शन नंबर वन सिक्सटी डिग्री, ठीक है, सिक्सटी डिग्री सभी के पास आंसर आ रहा है भाई, सभी लोग बताएंगे sixty degree. Yes, easy question था बहुत। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। ये तो उससे भी इजी आ गया, यहाँ पे हमको टाइमर गायब करना पड़ गया क्योंकि आपके पास फिगर में आ नहीं रही थी, पूरी फिगर नहीं आ रही थी, इसलिए हमने टाइमर को यहां से हटा दिया। तो जल्दी से बताएंगे, वैसे भी टाइमर के अंदर अंदर ही सॉल्व हो जाएगा, ये 10-20 सेकंड का क्वेश्चन है। तो यहां पर क्या दे रखा है, diagonal of the rectangle A B C D, A B A B C D आपके पास एक रेक्टेंगल दे रखा है, उसको इंटरसेक्ट कर रहा है ओ पे। सी ओ डी दे रखा है, सी ओ डी ये वाला एंगल दे रखा है आपके पास 78, आपको बताना है A O B, sorry O A B, O A B. तो गाइज ये भी 78 हो जाएगा, ठीक है, ये भी 78 हो जाएगा। ये आपके पास x हो गया, ये आपके पास x हो गया, तो बोल सकता हूँ कि two x plus seventy eight is equal to one eighty degree, ठीक है, 180 डिग्री हो गया, वहां पे जाएगा तो 102, 102 और डिवाइड बाय 2 आपके पास 51 डिग्री, तो मतलब कि x का वैल्यू कितना हो जाएगा एक सौ दो बाय एक सौ दो बाय दो, जो कि आपके पास 150 डिग्री आ जाएगा। गाइस क्लियर है ये चीज, ठीक है। इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन भाई, इसको उड़ाओ जैसे हमने बाकी को क्वेश्चन उड़ाए हैं, और टाइम फ्रेम के अंदर अंदर करेंगे। कितना, 45 सेकंड्स का टाइम आपके लिए। चलिए बताएंगे कितना आंसर आएगा इसका। क्या दे रखा है, एक बार क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। Tan twelve, tan twenty two minus cot seventy eight minus cot sixty eight and sine square sixty degree और secant square thirty degree. First second third fourth, कौन सा आंसर आएगा फटाफट गाइस। चलिए मतलब जल्दी से जल्दी जल्दी भाई, देखो टाइम आपका खत्म होने वाला है। ऐसा होना चाहिए ना कि पहले 5 सेकंड 10 सेकंड में आपको क्वेश्चन समझने में लगना चाहिए, उसके बाद जो बाकी के सेकंड है ना उसमें सिर्फ चुटकियों में आंसर, सिर्फ चुटकियों में आंसर। अब मुझे पता है यहां पर मैं क्या करूंगा, 90 माइनस 90 माइनस 78, 90 माइनस 68, ये, ये तो हट जाएगा वैल्यू, बचा कितना, इतना ही वैल्यू, इतना वैल्यू बचा, इसका आंसर बताना था बस अपने को, ठीक है। क्या हो जाएगा वैल्यू यहां पर, tan 90 minus 78, tan 90 minus 78 plus tan 90 minus 22, ठीक है, minus cot 78 degree minus cot 68 degree, ठीक है, 68 डिग्री, चलो 68 डिग्री और क्या दे रखा है अपने पास प्लस, चलो इतना क्या लिखना है, देखो इतना तो पूरा कट जाएगा, ये वाला वैल्यू तो हट गया सारा का सारा क्योंकि कॉम्प्लीमेंट्री पेयर बन गया, ठीक है। यहाँ पर कोट 78 हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा कोट 68, तो ये वैल्यू तो गई, ये वैल्यू तो कट जाएगी पूरी, तो अपने पास यही वैल्यू बची। तो साइन, साइन स्क्वायर 60 डिग्री कितना हो जाता है अपने पास, अंडर रूट थ्री बाय टू का स्क्वायर, ठीक है, प्लस सीकेंट का क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा इसका, अंडर रूट थ्री थर्टी डिग्री है ना, क्योंकि थर्टी डिग्री, थर्टी और सिक्सटी डिग्री, ठीक है। कॉस और कॉस और साइन के बीच में आपको पता है, तो कॉस का क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा ये, तो आगे अपने पास three by four plus four by three, twelve, और ऊपर कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। अपने पास ऑप्शन नंबर 1 आ जाएगा सही आंसर। सभी लोग option 1 is the right answer of this question. I hope ये क्लियर होगा आपको, बहुत ही आसान सवाल था, ठीक है, चुटकियों में करने वाला। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, देखेंगे अगले क्वेश्चन का आंसर कौन कौन बता पाएगा फटाफट से। गाइस क्वेश्चन विजिबल है ना आपको? कुछ नहीं है गाइस इसमें तो ना, मतलब सेकंड का सवाल है, सेकंड्स का सवाल है ये।
तो एक बार पढ़ते हैं, in a given figure O is a centre of the circle, ठीक है, ओ आपके पास सेंटर दे रखा है इस सर्कल का। If two chords X Y, two chords X Y and A B intersect at P, ठीक है, तो इंटरसेक्ट कर रहे हैं पी पे, ठीक है, within a circle. X Y आपके पास क्या दे रखा है, एक्स एंड वाई दे रखा है आपके पास 26, जो कि हमने 16 और 10 में डिवाइड कर रखा है, ठीक है, ओ बी दे रखा है अपने पास, पी बी दे रखा है अपने पास 8 सेंटीमीटर। तो गाइस आपको पता है कुछ नहीं करना, A P into P B is equal to X P into P Y, ठीक है, इंटू पी वाई। तो बस पुट कर दो वैल्यू, अपने पास ये वैल्यू निकालनी है, ठीक है, ये वैल्यू निकालनी है अपने को, 8 आ गया, 16 इंटू टेन, एट टू जार, तो एक्स का वैल्यू कितना आ गया आपके पास 20, जो कि वैल्यू किसका है, एपी का। एपी पूछा ना आपसे, हाँ पीए पूछा है, पीए हो चाहे एपी हो, बात वही है। चलिए बिल्कुल सेम टू सेम वही क्वेश्चन आ गया, इसको भी उड़ा दो बिना किसी टाइम लगाते हुए, ठीक है। तो देखो इसको वर्बली कर लेते हैं, ठीक है, sixteen three jar forty eight, sixteen three jar forty eight हो गया, तो भाई मुझे पता चल गया पहले कि आंसर क्या आने वाला है, ठीक है। क्या है यहां पर, R X into X S, ठीक है, R X into S X is equal to P X into Q X, forty eight into X S, X S ही पूछा ना आपसे, हाँ एस एक्स ही पूछा है, तो यहां पर कितना आ जाएगा, sixteen into fifteen, sixteen into fifteen, ठीक है, ये 3 से गया, ठीक है, ये कितना गया, 5 से गया, तो अपने पास 5 आएगा ऑप्शन नंबर 3, ठीक है, ऑप्शन नंबर 3 आ जाएगा इसमें आंसर, 5 इज द राइट. चलिए बहुत ही इजी सवाल था, चलिए इस क्वेश्चन को बताइए भाई, इस क्वेश्चन को बताइए फटाफट से क्या आंसर आने वाला है guys. X minus one by x is equal to eight, आपको बताना है x plus one by x का वैल्यू। ऐसे क्वेश्चन तो हम भरपूर कर चुके, four root root thirteen, three root seven, two root seventeen या फिर थ्री रूट फिफ्टीन, फटाफट से चलिए बताइए जल्दी जल्दी से क्या क्या आंसर आने वाले हैं सभी लोगों के, ठीक है। तो आपके पास समय भी 10 सेकंड का बचा है, जल्दी से गाइस देखते हैं कौन कौन कर पाता है इसका सही आंसर। चलिए टाइम आपका खत्म हो चुका है, तो अगर मैं बात करूं यहां पर, ठीक है, मैं क्या करूंगा, इसका स्क्वायर कर दूंगा, यहां भी स्क्वायर यहां भी स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा एक्स, एक्स प्लस, अगर चलो इसको ऐसे करते हैं कि ठीक है, इसको क्या करते हैं अभी, इसका स्क्वायर कर दिया, इसका भी स्क्वायर कर दिया, तो मैं बोल सकता हूं कि इसका स्क्वायर करेंगे तो x square plus one by x square minus two, ठीक है, इज इक्वल टू एट का square sixty four, x square plus one by x square कितना हो गया आपके पास, यहाँ पे 2 चल जाएगा तो 66। अब क्या करेंगे भाई, अब देखो, अब यहाँ पे क्या करेंगे, 2 को प्लस करेंगे और यहाँ पर भी 2 को प्लस कर देंगे, तो मतलब अपने पास क्या आ जाएगा, x plus one by x का होल स्क्वायर, ये इसका होल स्क्वायर आ जाएगा एंड यहाँ पे आ जाएगा 68। तो यहाँ पे अंडर रूट चल जाएगा, यहाँ पे x प्लस वन बाय एक्स आ जाएगा आपके पास क्या, अंडर रूट ऑफ 68। तो भाई बताओ भाई कहाँ पे कर रही है सेटिस्फाई वैल्यू, सेवनटीन फोर ज़ा सिक्सटी एट, तो अपने पास टू रूट सेवनटीन आ जाएगा। इसका बिल्कुल सही आंसर गाइस, क्लियर है ये चीज, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन भी हम बहुत बार कर चुके हैं आई थिंक, अब तो बिल्कुल भी गलती नहीं होनी चाहिए इस क्वेश्चन में। फटाफट से बताएंगे गाइस किसका आ रहा है अंडर रूट सिक्सटी एट, जो कि आपके पास टू रूट सेवनटीन के बराबर है, फटाफट से, ठीक है गाइस। तो गाइस ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। आपको मैं सेशन की पीडीएफ यहाँ पर शेयर कर दिया करूंगा, तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं टेलीग्राम ग्रुप पर भी। तो गाइस ये सेशन आपको अगर अच्छा लगा तो इसको जरूर लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन जो कि आपको जल्द से जल्द मिलता रहे। तो गाइज कैसा लगा ये सेशन इसको कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, ठीक है। और क्या चीज आपको लगता है कि इसको और आपके पास वीक पॉइंट्स है तो उसको बिल्कुल कंसीडर किया जाएगा, ठीक है। तो गाइज तो चलते हैं, रैप अप करते हैं इस सेशन को और मिलते हैं अगले सेशन में, ठीक है। तब तक के लिए bye bye and take care guys.